तो चलिए इस वीडियो में हम थोड़ा डिस्कस करेंगे नादरा के बारे में नादरा यानि पाकस्तानी जो गोर्मिंट है उसकी तरह से नेशनल डेटाबेस है जिस्टेशन और थार्टी जो होती है उसके बारे में तो हुआ बेसिकली यह था कि मैंने कुछ तिन पहले एक ID Card जो मैंने रीनुल की दिया था उसमें कुछ मेंने मोडिफाइशन भी की थी मतलब उसमें मैं clear status में उसको मैंने change किया था modify किया था तो मैं तो उसकी मुझे कुछ दिकत प्रेश आ रही थी तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ दिशेर करता है जब मैं पहले मैं यहां से अपने अपने अकाउंट को लॉगिन करता हूं फिर मैं आपको बताता हूं कि असल में हुआ क्या है तो लीजिए मैं अपने अकाउंट में लॉगिन हो चुका हूं तो मैं आपको बताता हूं असल में मेरी वो जो थी प्राब्लम वो तो साल्प हो गई है सोचा मैं आप लोग के साथ भी शेयर करता चलू थाके आप लोग भी इसको फेस करना पड़े अगर आपको तो आप उसको किस तरह से साल्प काल सकते हैं तो यह देखिए यहां पर मैंने अपना अपना अगर हम जाएंगे एग्सिक्सिन एप्लिकेशन में यहां पर मेरा एक ट्रैकिंग इडी शो हो रहा है उसकी थाइप है मोडिफाइड है और दाकुमेंट है नाइको हो है उसका डेटा देट अप्लाइड है 4-3-2021 मतलब आज से यहां पर करीब और 10 हफ़ते पहले यहां पर उसकी फीज को रिया और इसी तरह साइमेंट स्टेटर्स डाकुमेंट अप्लिकेशन एक्शन हुए लाए तो मैंने दो हफ़ते इंकजार करने के बाद मैंने जब फिर से उसका स्टेटर्स चेक ही है तो यह पर उसका प्तार र इडी यह उसका ट्रेकिंग आडी इस स्टील माट रिसीव एड नादरा हेड़कॉर्टर्स तो इसी तरह मसलचल जो यह था अर्जेंट मैंने प्लाई किया था तो जो अर्जेंट होता है उसकी अप्रूवल जो होती है वो तीन से चार दिल में मिल जाती है लेकिन दो हफ़ लेक्ते के बाद मुझे यह शीव नही होती तो मेरा теर्षण हो घृप हो झाल आज तो यह थो हाँ देमाग गोता है खर मेरा ऐसलिए कुछ प्रैसराइज नहीं किया तो उसके बाद मैंने कुछ शर्च किया मैंने क्या किया पहले मैंने जिद्दां ऐसी है जो हमारे पास उसkę मैंने का यह नहीं का आपका पाक्साननी चैकाल कि अपकां मुले गए मंतलव पाकिसान काल क्यांनावीर अपक्सान चैकल की कि आपने जो अपडेट किया है मतलब आईडिकार अपलाई किया है उसकी अपडेट हमारे इस डेटाबेस में लही आई है तो आप एक कार्म कीजिए आप जाएगा अपनी साइट में साइट पर जाएगा नादरा की वहां पे इसके अगर आप देखेंगे तो यहां पे आपक कीजिए तो मैंने वही किया तो असल में मक्सद यह है कि मैं आपको दिखाना चाहरा था कि वह मैंने कैसे किया है तो संप्ली यहां पर किया है आपको क्लिक किजिएगा मैं साथ में अपना Gmail account open कर लेता हूं ता कि अपनों को दिखा सकते हैं मुझे कैसे mail receive हुई है मैंने क्या mail send की थी तो लेजिए मैंने वह मैंने login का लिया Gmail को भी अब मैं आपको उप्ताता हूं कि क्लिया क्या था मैंने अनक जैसे यहां पे launch complaint पे क्लिक है और यहां से complaint management जो system है उसमें मैं यहां से आ गया है तो इधर नीचे आएंगे यहां पे आप देखेंगे अगर तो अपने RID मतलब apply किया होगा कोई इसको अपनी submit कियोगी complaint तो आप यहां से इसको trace कर सकते हैं कि उसका क्या status है खेर मुझे एक new ticket issue कर दी तो मैंने simply यहां पर open a new ticket पे क्लिक किया और उसके बाद यह मुझे कुछ farm दे रिया उन्होंने complaint management system का तो यह contact information यहां पर मुझे तो यह रहा वंदा इसका मैंने किया था खेर यह आपको शोग नहीं होगा किनके मैं इसको जोग का दूँगा थोड़ा सा हाइट का दूँगा किनके इसको personal information है तो खेर फुल अब नेम था मैंने same to same वहीं से कापी किया इसका जो नाम है यहां से देखिए given name और सार नेम दोनों को कापी किया और यहां से फुल नेमें पेश कार दिया इसी तरह mobile नमबर दिया उसके बाद email address दिया जो verify था मतलब मेरा उसके बाद यहांसे अपने complaint Slack करनी है कि आपもしamplain करना चाहरे है यहां यहां पर ज का और Overseas Pakistani मैंने इसको यहां से स्लेक्ट का लिया और सब्जेक्ट दे रिया था यहां पर मतलब तो ऐसे मैंने पेश्ट कर दिया था, उसके बाद कुछ भी आप English में भी टाइप कर सकते हैं, आप da-। Roman उप्धू की और उद्धू में भी टाइप कर दिया उसके बाद यहाँ पर इमर जो है, इसका नमबर मैंने अंटेर कीए यहाँ पर तो उसको create ticket पर मैंने कलिक कर दिया तो जब मैं क्लिक क्रियर टीगर एशु किया तो मुझे यह लिए दे लिया, उन्होंने यह देखिए, यह मेरे पास स्पोर्ट की तरफ से application status है, यह उन्होंने एक टीगर एशु का दी मेरे नाम तर यह देखिए, यह देखिए, Dear Muhammad Mehmood, dear complaint, your application has been sealed and you will be get an email notification regarding status update on your application within 24 hours. मतलब मुझे निखाते है आपको 24 hours ते अंदर आपको इसकी रिसीव हो जाएगी मतलब mail approval आजाएगी कि आपका status रहा है मतलब complaint वो सब्मिट हो चुकी है तो मैंने मुझे यह mail शीव होगी इससे मुझे तसली मेल के चलो उनको मेरी mail मिल गई मुझे क्या दिकत पेश आ रही है तो इसके बाद मैं minimize करता हूँ आपको दिखाता हूँ यह देखिए यह थी फर्स जो मुझे पहले शोग हो रही थी यह request अगेंस tracking ID यह आपको मैंने बा आपको मैंने बताया हूँ है कि वह जब मैंने complete की तो 24 आपर बाद मुझे यह status रो करवा रहा था यह request अगेंस tracking ID यह देख सकते हैं सेम तो सेम वह tracking ID है इस और होल्ड प्लीज पॉंटेक नादरा ओफिस और काल एक यह नबर उनर दिया हुआ था तो मतलब उन्होंने इसमें बतादिया कि आपका tracking ID यह वह होल्ड पर है तो अभी उन्होंने होल्ड पर बताया complete करने के बाद लेकिन complete सब्सक्राइब यह बता रहा था still locked receive at नाद में फिर आप लोगों को बताऊंगा लेकिन हुआ कि आप जमने वीडियो यहां से create करने आया तो जब मैंने इसका status update आप status यहां से देखा अपनी application का तो वह बहुत है उन्होंने बता रहा है your request against tracking ID यह आपका tracking ID है is successfully proceed and is ready for export to printing facility यानी उन्होंने बता दिया कि आपकी जो tracking ID क आपने summit किया था उसको हमने successfully proceed का दिया है मतलब वो नादरा से clear हो चुक है और अब वो ready है printing के लिए वो printing facility यानी printing press यह जो भी है वहां पर जा चुक है जहां पर वो printing करते है ID कार्ट की तो वहां पर जा चुक है यानि आपका कार्ट जो वो delivery आपको मिल जाएगी 15 देस के अंदर यानि टूबीस के अंदर तो मुझे सिर्फ आप लोगों के ऐसा भी होता है तो आपको अपना दिल छोटा मत कीजिएगा क्योंकि मेरे साथ ऐसा पहली दाफा हुआ था मुझे थोड़ा से ना बहुत अजी में अप्लाइ किया तो आप तो वहीं गाइड का सकते ही खैर मेरा मकसर आप लोगों को उपताने था कि आप सिंप्ली यहां से जाएगा कंप्लें में यहां से कंप्लेंट से संड कीजिएगा लांच करें और उसको सब्मित कर दें तो इंशाला आपको रिप्लाइ आएगा और यह एक अच्छी सर्वस है इसलिए मुझे बहुत खुशी हुई कि पाकिस्तान इंशाला अच्छी साइड पे अच्छे ट्रैक पे जा रहा है तो खैर आप लोगों को समझ आ गई होगी कि मैंने आप लोगों को क्या पताया था और इसमें हमने किस पार में डिसकस दिया खैर इस वीडियो गिलिपना ही, थैंक्स वार वाचिंग, पी एमानुला अलाह हाफीज